जहां एक तरफ Ayodhya में Ram Mandir का निर्माण हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ Lucknow में Laxman Mandir का निर्माण हो रहा है। इस वक्त हम Lucknow के जानकीपुरम एक्सटेंशन इलाके में हैं और यहां पर एक एकड़ जमीन पर भगवान लक्ष्मण के मंदिर बनाए जा रहे हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भूमि पूजन का कार्य शुरू हो चुका है। तमाम लोग जो हैं वो यहाँ पर आ चुके हैं और इस मंदिर को बनवाने का काम है लक्ष्मण सेवा पीठ न्यास का और उसके अध्यक्ष धीरेन्द्र वशिष्ठ जी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। धीरेन्द्र जी, क्या हो रहा है यहाँ पे?
नमो लक्ष्मणाय। भगवान श्री लक्ष्मण जी की पावन नगरी लक्ष्मणपुरी में भगवान लक्ष्मण जी विराजमान नहीं हैं, इस बात का बोध दास को जब हुआ तो दास ने संकल्प लिया कि यह जीवन Lucknow के आध्यात्मिक विकास के लिए भगवान लक्ष्मण जी यहाँ पे अवतरित हों, इस हेतु है। इस स्थल पे श्री लक्ष्मण पीठ सेवा न्यास ने भूमि क्रय करके और आज यहाँ पे 12 मई 2022 को भगवान लक्ष्मण जी के भव्य मंदिर निर्माण का भूमि पूजन अनुष्ठान हो रहा है। और इस अनुष्ठान से मैं निवेदन करता हूं सबसे, सब इसमें आए। यहाँ पे 81 फीट ऊंचा भगवान का गुम्बद होगा और भगवान लखनलाल माँ उर्मिला जी के संग विराजेंगे, क्योंकि भगवान त्रेता में यहाँ पे माँ उर्मिला संग Lucknow में आए थे। आज माँ गोमती के पावन तट पे ये नगरी चौदहवीं त्रेता से बनी हुई है और सनातन के लोग, सनातनी लोग अपने इस स्थान देवताभ्यो नमो अर्थात स्थान देवता को भूल गए। मेरे गुरुदेव भगवान जगत गुरु स्वामी श्री रामभद्राचार्य महाराज ने आदेश किया, कृपा किया दास पे और लक्ष्य मुझे दिया और इस लक्ष्य के लिए मैं कर रहा हूँ। एक एकड़ भूमि में भगवान लखनलाल विराजेंगे।
और क्या होगा इस मंदिर में, किस तरह का होगा ये मंदिर?
जी, यह मंदिर वैष्णव पंचायतन मंदिर होगा, रामानंदाचार्य संप्रदाय का होगा। मैं उसी संप्रदाय में दीक्षित हूँ। और यहाँ पे भगवान गणेश जी, भगवान हनुमान जी महाराज, भगवान शिव जी और राम दरबार वैष्णव पंचायतन मंदिर होगा। हमारे इष्ट भगवान भगवान लक्ष्मण जी माँ उर्मिला संग विराजमान होंगे और इससे Lucknow के आध्यात्मिक पहचान पुनः प्राप्त होगी और Lucknow को पुनः लक्ष्मणपुरी धाम के नाम से जाना जाएगा। लक्ष्मणपुरी धाम है, स्थान है ये। जितना पवित्र Ayodhya, काशी, मथुरा, वृंदावन है, उससे कम पवित्र यह धाम नहीं है। परंतु इतिहास की बातें हैं, जो कुछ हुआ सो हुआ, परंतु अब आज से Lucknow के लोगों को कम से कम भूमि पूजन के माध्यम से, अनुष्ठान के माध्यम से लक्ष्मण जी का स्थान तो मिल ही गया। लोग कृपा करेंगे, सहयोग करेंगे तो विद इन फाइव ईयर, पांच वर्षों में हम इसको दिव्य भव्य विश्व स्तरीय मंदिर का निर्माण कराएंगे। एक और कार्य इसमें होगा, माँ उर्मिला के नाम से यहाँ पे 45 कमरों का निर्माण होगा, जिसमें ऐसे माता पिता भाई बहन जिन्होंने लक्ष्मण पीठ को सहयोग किया है या जो सनातनी हैं, उनके लिए भगवान न करे किसी में अकेलापन आए, यदि आता है तो उनके लिए रहने की व्यवस्था, भोजन की व्यवस्था लक्ष्मण जी स्वयं करेंगे। क्योंकि लक्ष्मणो लक्ष्मी संपन्नो, भगवान लक्ष्मण माँ लक्ष्मी के जो धन है उसके जो रक्षक हैं, जो सेवक हैं, वो भगवान लक्ष्मण जी हैं। तो उनकी कृपा सब होगा, आनंद होगा। सनातन धर्म में एक नए धर्मपीठ की स्थापना होगी।
ये पूरा एरिया है जहां पर ये laxman mandir बन रहा है। यहाँ पर मैं दिखाऊं तो 81 फीट ऊंची ये मूर्ति लगेगी और इसके बाद इसमें राम दरबार होगा, शिव परिवार होगा, माता उर्मिला का भी यहाँ पे मूर्ति लगाई जाएगी और उन्हीं के नाम से यहाँ पर एक वृद्धा आश्रम बनाया जाएगा। पूरी जो जमीन है उसको क्रय कर लिया गया है और अब यहाँ पर भूमि पूजन शुरू कर दिया गया है। यहाँ पे भूमि पूजन का कार्य हो रहा है। तमाम लोग इस वक्त यहाँ पर आ चुके हैं। आप तस्वीरों में साफ तौर पे देख सकते हैं। laxman mandir भूमि पूजन कार्यक्रम में पहुंची हैं लखनऊ मेयर संयुक्ता भाटिया जी। मैम, यहाँ पर मंदिर बन रहा है,
बहुत भव्य मंदिर बनने जा रहा है और साथ में वृद्धाश्रम भी बनने जा रहा है।
किसके द्वारा ये मंदिर बनाया जा रहा है? क्या ये सरकार है, आपका प्रोजेक्ट है या
नहीं, सरकार सरकार के द्वारा नहीं, ये लक्ष्मण पीठ के महाराज जी हैं, उनके द्वारा, उनकी प्रेरणा से ये मंदिर यहाँ बन रहा है और सब सबके सहयोग से बन रहा है ये।
अच्छा मैम, आप भी यहाँ पर आई हैं, सभी लोग हैं। अक्सर यहाँ पर मांग होती है कि जो लखनऊ का नाम है उसको लक्ष्मणपुरी कर दिया जाए।
आ, मेरे सामने अभी ऐसी कोई मांग अभी आई नहीं, लेकिन लोगों के मन में ये भाव है और आज मुझे महाराज जी ने अभी लक्ष्मण जी के बारे में जो बताया, यहाँ भूमि क्यों लक्ष्मण जी का मंदिर बनाने जा रहे हैं, तो उस हिसाब से लोगों के मन में अगर ये भाव है तो लक्ष्मण जी की का नाम से ये लखनी लखनपुरी मानी ही जाती है। तो अगर ये भाव है और ये मेरे पास कोई प्रस्ताव आएगा तो मैं उस पर कार्य करूँगी।
हाँ बिल्कुल, मतलब आप नगर निगम के प्रमुख भी मानी जाती हैं, हैं भी, आ, और क्या लखनऊ को लखनपुरी करने के लिए आप पहल करेंगी, कोशिश करेंगी, प्रस्ताव भेजेंगी? क्योंकि देखिए जिस तरह से फैजाबाद का नाम Ayodhya कर दिया गया, इलाहाबाद का नाम प्रयागराज कर दिया गया,
मेरे पास प्रस्ताव आएगा और मैं तो उसमें उसको आगे बढ़ाने का काम करूँगी।
तो मेयर संयुक्ता भाटिया का साफ तौर पे कहना है कि अगर उनके पास प्रस्ताव आता है तो वो निश्चित तौर पर शासन को ये भेजेंगी कि लखनऊ का नाम लक्ष्मण, लक्ष्मणपुरी कर दिया जाए। कैमरा पर्सन सरजीत के साथ तुषार श्रीवास्तव, जी मीडिया, लखनऊ।